हलो फ्रेंड्स वेलकम टू दे एक्जाम है कर यूटूब चैनल दोस्तों हमारी UPSC 2017 के प्रिलिप्स में जिग्राफिय और इन्वारिमेंट से टोटल 21 क्वेस्टन को पूछा गया था उसमें से अलेटे हम लोग यहाँ पर 5 प्रशन को हम लोग डिस्कस कर चुके हैं आज हमारी नेक्स्ट हमारी जो 5 क्वेस्टन है उसको यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं तो चलो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज का पहला प्रशन है आप है with reference to Indian Ocean Dipole sometimes mentioned in the news while forecasting Indian Monsoon which of the following statement is correct दिखो, Indian Monsoon आप बोल सकते हो कि हमारी IOD है, Indian Ocean Dipole इससे भी relate करता है इल निनो, ला निनो, इनसो इनसे भी relate करता है तिन सारे topic हमारी Indian Monsoon को forecasting करते समें यूज किया आता है अब यहाँ पर specific बात किया कि Indian Ocean Dipole की बारे में तो आपको पता होगा कि यह हमारी Indian Ocean है, ठीक है यह हमारी सदर इंडियाग पार्ट है इंडियाग आप देखोगे तो यह हमारी Western Indian Ocean है और हमारी Eastern Indian Ocean यहाँ पर है Eastern Indian Ocean में आपको जो आपको आस्टेलिया या South Eastern साइड देखने मिलेंगी तो यहाँ पर जो इल निनो ला निनो होता है उसका एफेक्ट भी यहाँ पर देखने मिलता है कभी क्या होता है कि Western जो हमारी Indian Ocean होती है यानि मेडागास्कर वाली जो रीजन होती है यह हमारी वाम हो जाता है इस केंपरेड टू Eastern Indian Ocean तो इस वामिंग हमारी Western होती है उसको बोलते है Positive Indian Dipole ठीक है Positive Indian Ocean Dipole जब होती है यानि कि मेडागास्कर वाली रीजन ज्यादा वाम हो जाता है तो इंडिया में मांसून होती है वो अच्छी होती है मांसून यदि Negative Indian Ocean Dipole हो जाती है इस वामिंग होती है IOD Phenomena is a characterized by difference in the sea surface temperature between Tropic Western Indian Ocean and Tropic Eastern Pacific Ocean देखो पार्सली यहां पर correct है Tropic Western Indian Ocean की बात तो की गई है लेकिन Tropic Eastern Indian Ocean हो गया है पर Pacific Ocean नहीं होगा तो पहला इस नहीं हमारी incorrect हो जाती है दूसरा दिया दा IOD Phenomena can influence an ill-nino impact on the monsoon यह हमारी बिल्कुल सही है इल-nino का जो impact होता है मांसून में वो हमारे यहां पर effect करता है जो positive Indian Dipole होते है यानि कि western जो Indian Ocean की जो एरिया होता है वो हम हो जाता है इस केंपेटो इस्टन इंडियन ओसियन ता हमारा अच्छा यहां पर जो जो जाता है तो one का हमारा B आंसर हो जाएगा तो आज का दूसरा यहां पर प्रश्न है दोस्तों If you want to see घरियाल in their natural habitat which one of the following is the best place to visit घरियाल आपको नेच्छा रिभर में देखने को मिलते हैं तो इसका हमारा दो का B आंसर हो जाएगा तो घरियाल हमारी चंबल रिभर का natural habitat यहां पर देखने को मिलते हैं आज का तिसरा हमारा प्रश्न है दोस्तों Which of the following statement can help in water conservation in agriculture आपको पता होने चाहिए कि agriculture में सबसे ज़्यादा हमारी water का यूज होता है ठीक है तो अग्रिकल्चर सबस्यादा water का यूज होता है उसमें अग्रिकल्चर में water को कैसे कंजर्ब कर जाता है उसमें स्टेटमें देगा है reduced zero tillage of the land यदि आप land को आप जुताई नहीं करते हो zero tillage करते हो जहां जुताई की ज़रुत हो zero tillage में क्या बता है एक्चुली पूरे land को जुताई नहीं की जाता है मालों एक पौधला करना तो वहां पे drill करोगे drill करोगे वहीं पर पौधला का देओगे ठीक है बागी सुराने की रिया को आप जुताई नहीं करोगे तो इसका water holding capacity जो होती है उमारी स्वाइल की बढ़ जाती है और नीचे हमारी बहती नहीं है ठीक है तो दुसरा हमारी सही है तीसरा है allowing crop residue to remain the field अब देखो crop residue को फिल्ड में आप रहने दोगे तो evasion हमारा reduce कर देता है जिसे की smile moisture हमारी retain रहती है तो तीसरा state में हमारी सही है water को conserve करने के लिए तो यहाँ पर आप देखो के 123 इसका answer हो जाएगा तीन का D तो आज का यहाँ पर चवथा प्रश्न देख लिए दोस्तों the terms m strips is sometimes seen in the news in the context of देखो m strips यहाँ पर monitoring system for tiger ठीक है यह किसका institute था जो हमारी इंडिया में tiger जो हमारी टाइगर जो हमारी अथर्टी है tiger authority आप इंडिया वह हमारी इसको monitor करती है और counting करने के लिए टाइगर की यहाँ पर यूज किया जाता था m strips यह हमारी computer program हुआ करता है ठीक है software based हमारी monitoring system है m strip जिसको tiger की conservation के लिए यूज किया जाता था तो यहाँ पर आप देखो के 4 का हमारा B answer हो जाएगा maintenance of tiger reserves चार का B तो आज का हमारा पांच मां यहाँ प्रस्म दो तो इन इंडिया इप species of tortoise is declared protected under schedule one of the wildlife protection act 1972 to what does it imply देखो हमारी wildlife protection जो 1972 है उसमें 5 schedule दिया गया है schedule one में highest protection दिया गया है जैसे tiger को protection दिया गया है वैसे schedule one में किसी की नाम चली जाती है तो हमारी बहुत ज्यादा protection उसको देखने को मिलता है तो पांच का यह हमारा आंसर हो जाएगा इट इंज्वाइद सेम लेवरा प्रोटेक्शन एज टाइगर इदी schedule one में हम ट्रॉट्राइज का नाम डाल लेते हैं तो टाइगर जैसा प्रोटेक्शन देखने को मिलता है पांच का यह हमारा आंसर हो जाएगा तो यह रहां दोस्तो फाइफ क्वेश्चन आज हमने यह डिसस किये तो आज के लिए वस्तिन आई दोस्तो प्लीक आप कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसा लग रहा तो थैंक्यू पर वाचि